नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 26 ऑफ मई 2024 के बारे में। 26 मई 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का affirmation, कैसे आप आज के इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले तो रविवार का दिन रहेगा और रविवार का दिन आपको अपने आप को रिलैक्स करने का दिन होता है, अपने आप को और ज़्यादा खुश करने का दिन होता है, अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने का दिन होता है और फैमिली के साथ समय बिताने का दिन होता है। इसीलिए आज आपके पास बहुत सारे अच्छे मौके हैं। खासकर आज का दिन फैमिली को लेकर के तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। अगर आप सभी अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं और फैमिली के बीच में आए विवादों को ख़त्म करना चाहते हैं, माता-पिता से संबंध और अच्छे बनाना चाहते हैं, तो डेफिनेटली आज का ये दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं आएगी और एक अच्छे लेवल पे आप अपने इस दिन को और ज़्यादा बैलेंस करते हुए नजर आएंगे। बात करते हैं बर्थडेज के बारे में। आज अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट साल रहेगा। आने वाले साल में आप सभी को अपने लाइफ को और ज़्यादा अच्छा करने में मौका मिलेगा, अपने काम को बेहतर बनाने में मौका मिलेगा एंड विशेष चीज़ प्रॉपर्टी खरीदने के लिए आपका आने वाला साल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आप कोई प्रॉपर्टी परचेस करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप परचेस कर सकते हैं, आपको अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं कौन सी राशि, नंबर और अल्फ़ाबेट के लिए आपका ये दिन बहुत अच्छा रहेगा। राशि में यहाँ पर बात कर लें तो राशियों में कर्क राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि और कुंभ राशि के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। राशि के बाद नंबर्स की यहाँ पर बात करें, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार और नंबर सात के लिए आपका समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फ़ाबेट्स में देखा जाए तो अल्फ़ाबेट्स में A, B, H, L, K, S, V और जेड आप सभी को अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर आपके लिए विशेष तौर पर लाभदायक रहेगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा और एक अच्छे लेवल पे आपको फ़ायदा मिलता हुआ नजर आएगा। आज का जो एंजल नंबर रहेगा आपका, ये आपका है nine one eight nine, nine one eight nine. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है और बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स माइंड को रिलैक्स देने वाला नंबर है, अपनी बॉडी को रिलैक्स देने वाला नंबर है, टेंशन और तनाव से आप सभी को दूर करने वाला नंबर है। आज जब भी मौका मिले इस नंबर को रिकॉल करिएगा, अटके हुए काम पूरे होते हुए नजर आएंगे और आप सभी अपने आप को रिलैक्स महसूस करते हुए नजर आएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा अफर्मेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। नोट कर लीजिएगा प्लीज़ आज का affirmation, I am confident and capable of handling my life in a easy way. I am confident and capable of handling my life in easy way. उम्मीद करता हूं कि आप जब ये अफर्मेशन रिकॉल करेंगे तो आप भी वही पॉजिटिविटी अपने आसपास महसूस करेंगे, अपनी लाइफ की टेंशन से तनाव को रिलैक्सेशन में बदलते हुए नजर आएंगे और अपने आप को बैलेंस करते हुए नजर आएंगे। जैसे जैसे आज आप इस अफर्मेशन को रिकॉल करेंगे उतना ही अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे और उतना ही पॉजिटिविटी आप भी फील करते हुए नजर आएंगे। रविवार का दिन है और अगर मेडिटेशन नहीं किया तो संडे के दिन को अच्छा बनाना और मुश्किल बन जाता है। इस वजह से आज के दिन में आप सभी को मेडिटेशन में क्या करना है ये आप नोट कर लीजिए। बहुत बार ऐसा होता है कि हम अपने पास्ट से कुछ सीखते हैं, बहुत बार ऐसा होता है कि किसी ने हमारे लिए कुछ किया और उससे हमें कोई लेसन मिला। बहुत बार ऐसा होता है कि आप सभी चीज़ें आपके आसपास होती है बट फिर भी संभाल नहीं पाते और इधर उधर समय गंवा देते हैं। आज का ये मेडिटेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज का मेडिटेशन आपको उन सारी चीज़ों को बैलेंस करने में मदद करेगा जो आपके आसपास हैं बट आपको नज़र नहीं आ रही। आप सभी को नए लेसन सीखने का मौका मिलेगा, अपनी जो भी पुरानी जर्नी है उससे आपको कोई ना कोई लेसन यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा जो आपके भविष्य के लिए बहुत अच्छा रहेगा। किसी की कही हुई कोई बात आपको याद आ जाए, किसी का कहा हुआ कोई मैसेज आपको याद आ जाए, या फिर किसी की कोई मुलाकात आपको याद आ जाए, या पुराना कोई इंसिडेंट आपको याद आ जाए, तो समझ लीजिए कि आज ये मेडिटेशन में जो संकेत मिला है ये फ्यूचर में आपको ज़रूर कहीं ना कहीं मदद करता हुआ नजर आएगा। आप सभी को क्या करना है, आज जब आप इस मेडिटेशन को कर रहे हैं आपको नॉर्थ साउथ डायरेक्शन को सेलेक्ट करना है। ऐसी जगह पर बैठना है जहाँ पे साउथ वॉल पर पीठ रख करके आपको बैठना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अपने घर पे जहां पर भी साउथ की वॉल हो वहां पर आप पीठ करके बैठ जाएं और नॉर्थ की तरफ अपने फेस को रखें और उसके बाद इस मेडिटेशन को करना शुरू करिए। अपने सामने, बिल्कुल सामने ब्लू कलर की कोई भी चीज़, कोई भी कपड़ा, कोई भी चीज़ आप रख दें जिसको आप देखते रहें और धीरे धीरे अपनी आंखें बंद करिएगा और उसके बाद इस मेडिटेशन को करना आरंभ करिएगा। ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा और बहुत अच्छे परिणाम आपको इसके देखने को मिल जाएंगे। जब भी आप इस मेडिटेशन को करेंगे थोड़ा सा अनईजी महसूस ज़रूर होगा आपको, तो पानी की गिलास भी अपने पास में रखें ताकि आप पानी पी पाएँ। मेडिटेशन के पहले और मेडिटेशन के बाद में पानी ज़रूर पीजिएगा और थोड़ा सा दिन में आंख बंद करके मौन धारण ज़रूर करिएगा या थोड़ा सा एक कहते हैं जबकि मतलब कि शॉर्ट नैप ज़रूर ले लीजिएगा, वो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन-कौन से उपाय आपके लिए अच्छे रहेंगे जो इस रविवार के दिन को और भी ज़्यादा अच्छा बना देंगे। पहले इस दिन की थोड़ी सी इंपॉर्टेंस और समझ लेते हैं, इस दिन का महत्व थोड़ा सा और समझ लेते हैं कि क्या कुछ ये दिन करता हुआ नजर आएगा। देखिए, आज का जो दिन है उसमें दो चीज़ें बड़ी क्लियर है कि आज समय को गंवाना नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। समय को ऐसे ही वेस्ट नहीं करना है, समय को अच्छे जगह पे यूटिलाइज करना है। मतलब कि किसी भी तरह के वाद विवाद में नहीं उलझना है, किसी भी तरह की अननेसेसरी की चीज़ों में नहीं उलझना है। एक वर्ड आप सभी ने सुना होगा, जिंदा दिल। जिंदा दिल मतलब कि खुले मन से रहना, खुले दिल से रहना और सबके साथ मिलजुल कर रहना। आज का दिन कुछ इसी तरह की इंटेंसिटी और इसी तरह की इक्वेशंस को यहाँ पर बनाता हुआ नजर आता है, जहां पर बच्चों के साथ, खासकर अगर आप अपने समय को और अच्छे से बिताएंगे, बच्चों के साथ बच्चे बनकर के रहना आज के दिन की एक बहुत बड़ी खासियत नजर आता है। इसी वजह से आज अपने मन को खुश रखें, अपने आप को खुश रखें और अपने परिवार के साथ अच्छा समय बिताएं, आपके लिए बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। उपाय के तौर पे सुबह सुबह सूर्यदेव के दर्शन जरूर करने हैं। थोड़ा सा जल्दी उठ पाएं और सूर्यदेव के दर्शन कर लें। आठ बजे से पहले पहले उगते हुए सूरज को देखने के साथ ही आठ बजे से पहले पहले तक के सूरज को देख लें तो ये भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। आप सभी क्या करिएगा, आज के दिन में थोड़ा सा आटा लीजिएगा, उसको थोड़ा सा भून लीजिएगा और उसमें थोड़ी सी चीनी मिला दीजिएगा और उसे पीपल के पेड़ पर वहाँ पर या जहाँ कहीं पर भी पेड़ पौधों के पास में कीड़े मकोड़े आपको दिखें वहाँ पर आप बिछा दीजिएगा। उनके खाने के लिए थोड़ी सी आप मदद कर दीजिएगा तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा ये जो समय चलेगा, इस समय में आप सभी को ओम सूर्य नारायणाय नमो नमः, ओम सूर्य नारायणाय नमो नमः, एक बार फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, ओम सूर्य नारायणाय नमो नमः, इस मंत्र को पूरे दिन अपने मन में जाप करते रहिएगा। ये मंत्र आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आपको बहुत पॉजिटिविटी देगा और आपका काम आसानी से बनाते हुए नजर आएगा। आज के दिन में अगर एक अच्छे समय की बात करें, गोल्डन विश टाइम की यहाँ पर बात करें, जहाँ पर एक ऐसा समय जो आपके लिए आपकी इच्छाओं की पूर्ति को करता है, तो आज का जो समय रहेगा ये दोपहर तीन बजे से लेकर के चार बजे तक का समय रहेगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा समय रहेगा। एंड डेफिनेटली जब आप इस समय का फ़ायदा उठाएंगे तो आपको भी अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो मैं कहूँगा कि अपनी पसंद के कलर पहने, जो आपको अच्छा लगता हो वो पहने आज के दिन में। और जैसे भी आप अपने आप को खुश रख सकते हैं आज रखने का प्रयास ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये संडे और आज का ये दिन इस महीने में आखिरी संडे है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आने वाले सप्ताह की समस्याओं को दूर करने में आपकी मदद करता हुआ नजर आएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपका ये दिन अच्छा जाए, आपको किसी तरह की कोई परेशानी ना देखने को मिले और एक अच्छे लेवल पे आप अपने आप को स्टेबल महसूस करते हुए नजर आए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।